सब्सक्राइब कीजिए online technology चैनल को और नए अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ।
सबसे पहले टिकट करने के लिए हम क्लिक करेंगे IRCTC rail contact app पर। जब ये खुल जाएगा तो हमें यहाँ अलर्ट दिखाएगा कोरोना के टाइम पर किस राज्य में उसका क्या दिशा निर्देश है, क्या गाइडलाइंस हैं, उसके बारे में आपको यहाँ सब चीज़ की जानकारी मिल जाएगी। आप इसको पढ़ सकते हैं, मैं तो इसको पढ़ चुका हूँ। हम यहाँ क्लिक करेंगे ओके पर और ये आ गया हमारा IRCTC का मेन लेआउट, जिस पर जाकर हमें अपना ticket book करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ इसको लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने पर ये मुझसे पूछेगा मेरा चार डिजिट का पिन क्या है, तो मेरा जो पिन है वो मैं यहाँ डाल दूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर कैप्चा डाल देता हूँ। कैप्चा डालने के बाद लॉगिन पर क्लिक करने के बाद के बाद हमारा टिकट का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। अब यहाँ तीन टाइप के वो रहेंगे। अगर हमारी कोई जर्नी पहले है, हो चुकी है तो वो माई बुकिंग में मिल जाएगी। पीएनआर स्टेटस चेक करना है तो पीएनआर में आ जाएगा, पीएनआर इंक्वायरी में। और अब मुझे नया टिकट करना है तो उसके लिए मैं क्लिक करूँगा plan my journey. Plan my journey पर क्लिक करने के बाद मुझे सेलेक्ट करना है मुझे कहाँ से कहाँ तक जाना है। जैसा कि मुझे लखनऊ से मुरादाबाद आना है, लखनऊ से मुरादाबाद, तो मैंने ये क्लिक कर दिया। डेट मुझे पंद्रह मई की चाहिए तो मैं यहाँ क्लिक कर दूँगा पंद्रह मई। यहाँ जब क्लिक करते हैं, अगर हम आगे की भी कोई तीन महीने तक का कहीं का भी हम ticket book कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पंद्रह मई कर दूँगा और इसको ओके कर दूँगा और उसके बाद सर्च। दोस्तों ये अब सर्च कर रहा है और आज के दिन पंद्रह मई को जितनी भी train होंगी वो सारी की सारी यहाँ आ जाएंगी। जितनी भी train है वो सारी की सारी आज पंद्रह मई 2021 के दिन की सारी आ गई हैं। अब मुझे जो करना है टिकट, मैं उस train को सर्च करता हूँ। मेरी जो train है वो मुझे करना है जीरो पचास ग्यारह का, तो हम यहाँ देख सकते हैं जीरो पचास ग्यारह कौन सी train का नंबर है और उसमें कितनी सीट अवेलेबल हैं, हमें वह भी देखना है।
तो दोस्तों ये आ गया है जीरो पचास ग्यारह। इसमें सेकंड सीटर की चार सौ सैंतालीस सीट हैं, स्लीपर की उन्नीस सीट हैं और थर्ड एसी की चालीस सीट अवेलेबल हैं, जिनका प्राइस भी दे रखा है। मुझे एक सीट करना है सेकंड सीटिंग का, तो मैं यहाँ क्लिक कर दूँगा सिंपली और नीचे ये मेरे को प्राइस बता देगा, एक सौ चालीस रुपये लगेंगे। और हम इसका फेयर ब्रेकअप भी देख सकते हैं क्या क्या है। फेयर ब्रेकअप में एक सौ इक्कीस रुपये बेसिक फेयर, रिजर्वेशन चार्ज पंद्रह रुपये और बाकी कोई चार्ज नहीं है। बाकी जो पाँच छः रुपये चार्ज लगेगा वो टिकट फाइनल करते समय। तो अब हम क्लिक करेंगे passenger डिटेल्स पर। passenger डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद ये हमें बताएगा जो एडवाइजरी है स्वास्थ्य विभाग की, उसे आप स्वीकार करते हैं, उसका पालन करते हैं, तो हम यहाँ कर देंगे I agree. और ये एक नोटिफिकेशन आएगा कि कोई भी टिकट होगा उसका पूरा किराया लिया जाएगा। तो सिंपली हम यहाँ आ गए हैं, ये सीट दिखा रहा है और ये हमारा train का डिटेल्स है। तो अब हम यहाँ क्लिक करेंगे सेलेक्ट passenger पे और यहाँ सेलेक्ट passenger पे ऐड करने के बाद हम उसका नाम डालेंगे। जैसे मुझे करना है सीता राम, मुझे सीताराम का टिकट करना है जिसकी उम्र है अट्ठारह वर्ष और उसका जेंडर मेल है। और यहाँ अगर आप प्रीफ्रेंस, तो यहाँ नो प्रीफ्रेंस आ रहा है, हम इसको छोड़ देंगे और उसके बाद हम सिंपली कर देंगे ऐड passenger. तो हमारा अब कोई passenger नहीं है, हमें एक passenger का टिकट करना था, वो हमारा हो चुका है। उसके बाद हम इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे आएंगे तो यहाँ mobile नंबर और ईमेल आईडी दिखाएगा हमारा। अगर हाँ हमें कोई और passenger ऐड करना है तो हम सिंपली क्लिक करेंगे ऐड न्यू। ऐड न्यू पे क्लिक करने के बाद अगर कोई passenger का नाम है तो वो हम यहाँ ऐड कर सकते हैं। तो जैसा कि मेरा इस समय ट्रैवल करने का कोई भी साथी नहीं है, ट्रैवल करना है तो एक ही टिकट मैं कर रहा हूँ, मैं उसको छोड़ दूँगा। तो अब हम यहाँ नीचे आएंगे तो हम पाएँ अदर प्रीफ्रेंस। तो अदर प्रीफ्रेंस में दोस्तों जब भी आप टिकट करते हैं तो कंसीडर फॉर ऑटो अपग्रेडेशन ये हमेशा क्लिक करना। इसका फ़ायदा आपको ये होगा कि आप अगर किसी ऐसी train में सफ़र कर रहे हैं जिसमें थर्ड एसी की सीटें खाली हैं और आपका स्लीपर का टिकट था, तो train वाले आपको स्वयं से अपग्रेड कर देंगे। आपका दो सौ रुपये का टिकट जो लिया था आपने, उसी में आपको हज़ार रुपये वाली सीट दे देंगे। तो ये हमेशा करना है आपको। और यहाँ आप कोच, अगर आपका कोई मित्र है जो दूसरे कोच में है तो आप यहाँ कोच का प्रीफ्रेंस डाल सकते हैं, जैसे कि डी थ्री तो मेरा अभी कोई मित्र नहीं है, मैं स्वयं कर रहा हूँ, तो मुझे यहाँ इसकी ज़रूरत नहीं है। हम नीचे आएंगे, नीचे इसके बाद उसके बाद आएगा योर डेस्टिनेशन एड्रेस, आपके गंतव्य का पता। तो यहाँ एड्रेस फर्स्ट में मैं सबसे पहले डाल दूँगा मुरादाबाद, जो मेरा डिस्ट्रिक्ट है मैंने डाल दिया। उसके बाद पिन कोड, हम पिन कोड डाल देंगे। पिन कोड डालने के बाद सिटी वो खुद ब खुद सेलेक्ट कर लेगा और उसके बाद जो भी हमारा पोस्ट ऑफिस है वो हम यहाँ सेलेक्ट कर देंगे। वो मैंने सेलेक्ट कर दिया है और बाकी स्टेट वो स्वयं ले लेगा। तो अब आते हैं हम पेमेंट मोड पर। पेमेंट मोड के हमें दो ऑप्शन मिलेंगे, या तो आप क्रेडिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, डेबिट कार्ड के थ्रू कर सकते हैं। अगर आप नेट बैंकिंग के यूज़र हैं तो नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हैं। दूसरा है भीम यूपीआई। दूसरा पेमेंट का ऑप्शन है भीम यूपीआई। बस इसमें फ़र्क इतना रहता है, थोड़ा चार्ज का आ जाता है। तो मैं तो मोस्टली भीम यूपीआई से करता हूँ और कार्ड से करता हूँ या क्रेडिट कार्ड से।
आज मैं।
तो मैंने यहाँ सेलेक्ट कर दिया है पे थ्रू डेबिट कार्ड। उसके बाद जब भी हम कहीं ट्रैवल कर रहे हैं दोस्तों, कुछ नहीं पता कि रास्ते में क्या हो जाए, तो सिंपली एक ट्रैवल के लिए हमारे यहाँ उनचास पैसे जाते हैं एक व्यक्ति के। तो हमें सिंपली ये क्लिक करना ज़रूरी रहता है और इसे क्लिक नहीं करेंगे तो हमें नो करना रहेगा। अगर हम इसमें कोई भी क्लिक नहीं करते हैं तो हमारा टिकट नहीं बुक होगा। तो मैंने कर दिया yes and I accept the travel insurance, मतलब मैं उस ट्रैवल इंश्योरेंस को लेता हूँ। हमें जो भी दुर्घटना हो जाएगी तो जब हम टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ेंगे तो उसमें हमें बताएंगे कि हमें क्या-क्या फैसिलिटी मिल सकती हैं। तो अब मैं अपनी जो जर्नी है उसका रिव्यू डिटेल्स देख सकता हूँ, रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे क्लिक करके। तो इस समय ये मुझे दिखा रहा है गाड़ी का चलने का टाइम तेईस पचपन है, पहुंचने का टाइम पाँच घंटे पाँच बजकर पचास मिनट पर पहुंचेगी और पाँच घंटे पचपन मिनट ये टाइम लेगी। लखनऊ से मुरादाबाद तक पंद्रह मई को चलेगी और सोलह मई को मुरादाबाद पहुंचेगी। यहाँ passenger डिटेल्स में आ रहा है मेरा जो मैंने अपना टिकट करा है सीताराम। यहाँ मेरा mail आईडी आ रहा है और ट्रैवल इंश्योरेंस ऑप्ट यस आ रहा है और ये मुझे बता रहा है अगर मैं क्रेडिट कार्ड के थ्रू या डेबिट कार्ड के थ्रू पे करूँगा तो मुझे पंद्रह रुपये प्लस जीएसटी पे करना ज़रूरी है। तो उसके बाद सबसे बाद में यहाँ नीचे आकर हमें ये कैप्चा डालना पड़ता है। तो यहाँ कैप्चा जो दिया है वो हम यहाँ डाल देंगे। जो टाइप लिख रहा है टाइप के आगे क्या है, कैंसर कवर। तो मैंने ये कैंसर कवर यहाँ डाल दिया है। उसके बाद मैं प्रोसीड टू पे पर क्लिक कर दूँगा। यहाँ मुझे एक अलर्ट दिखाएगा जो कि मुझे पढ़ना है या फिर जो भी है, ये बताएगा कि अगर तुम्हारा टिकट नहीं होता है तो तीन चार दिन के अंदर आपकी राशि जो कटी है वो स्वयं आपके खाते में आ जाएगी। अगर आपका टिकट बुक हो जाता है तो आप अपनी जर्नी कर सकते हैं। तो मैं आगे बढ़ना चाहता हूँ तो मैं यहाँ यस कर दूँगा। मुझे यहाँ पेमेंट के दो मेथड मिलेंगे, जिसमें से एक है बैलेट्स। बैलेट्स में ये है तो मेरे बैलेट्स में कोई अमाउंट नहीं है, तो मैं दूसरे पे क्लिक करूँगा मल्टीपल पेमेंट्स ऑप्शन। तो मल्टीपल पेमेंट्स ऑप्शन पे हम यहाँ जाएंगे और हम क्लिक करेंगे डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, या आप कोई भी कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर तक, कर सकते हैं, एच डी एफ सी का हो, आई सी आई बैंक का हो, या जो भी इंडसइंड बैंक, किसी भी प्रकार का आपका जो भी कार्ड है और जो इसमें मेंशन है, आप किसी से भी अपना पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं नॉर्मली अपने डेबिट कार्ड से करूँगा, तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ डेबिट कार्ड, और यहाँ नीचे ऑप्शन आ जाएगा पे। पे पे क्लिक करने के बाद वो मुझे उस इंटरफेस पर ले जाएगा जहाँ मुझे नहीं, मैंने डेबिट कार्ड पर क्लिक किया है, तो मैं यहाँ डेबिट कार्ड पर क्लिक करूँगा और उसके बाद अपना नंबर डालूँगा डेबिट कार्ड का। डेबिट कार्ड का नंबर डाल दिया मैंने। उसके बाद जो मेरे कार्ड की एक्सपायरी है मैं यहाँ वो डाल दूँगा, और जो एक्सपायरी का ईयर है वो भी यहाँ मैं डाल दूँगा जो हमारे कार्ड के पीछे रहता है। उसके बाद जो मेरा डेबिट कार्ड है उसका सीवीवी जो है वो भी मुझे यहाँ डालना रहेगा, तो मैं अपना सीवीवी डाल देता हूँ। ये मैंने डाल दिया और अब मैं यहाँ पे पर क्लिक कर दूँगा और ये मुझे ऊपर फेयर बता रहा है ज़ीरो पॉइंट सेवन फोर जो कि मेरे पे जीएसटी लगा है। ये मुझे ऊपर मेरा चार्ज बता रहा है एक सौ अट्ठावन point nine three convenience charge plus GST और इंक्लूसिव ऑफ सेवन पॉइंट फोर पैसा। तो अब मैं यहाँ सिंपली क्लिक कर दूँगा पे पर।
ये मुझे सीधा ले जाएगा मेरे पेमेंट ऑप्शन के फाइनल पर, जहां मुझे ओटीपी आएगा और मैं इसमें डाल दूंगा और मेरा टिकट का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ये मेरा ओटीपी आ गया है और मैं अभी इसको सिंपली मेक पेमेंट पर क्लिक कर दूंगा। और दोस्तों ये मेरा फाइनली टिकट हो चुका है, जिसमें यहाँ पीएनआर शो हो रहा है और कौन सी मेरी सीट है और कौन सा मेरा कोच है, यहाँ सब कुछ लिखा हुआ है। मेरा नाम, मेरी उम्र और मेरा जेंडर और कितने का वह मेरा टिकट हुआ और कितना मुझ पर चार्ज लगा। और इसका हमें प्रिंट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। कि पूछने पर हम इसका स्क्रीनशॉट या इसको अपने व्हाट्सएप पर दिखा सकते हैं या अपने ऐप में दिखा सकते हैं। किसी भी हार्ड कॉपी के प्रिंट की ज़रूरत नहीं रहती ऑनलाइन टिकट के होने पर।
दोस्तों video पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें। मन में कोई सवाल है तो कमेंट ज़रूर करें। अगर आपको इसी तरह के video पसंद हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलता हूं मैं आपको नए video के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।